नमस्कार मित्रों, आचार्य पंडित श्रीकांत पटरिया ज्योतिष विशेषज्ञ छतरपुर मध्य प्रदेश से। किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप इक्यानवे इकतीस छत्तीस चौसठ तिरपन पर संपर्क करके सभी प्रकार की समस्याओं का तुरंत समाधान पाइए। रविवार 27 अक्टूबर 2019 को दीपावली है। दिवाली पर लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त है। लक्ष्मी पूजा मुहूर्त शाम को छह बजकर पैंतालीस मिनट से रात्रि आठ बजकर चवालीस मिनट तक शुभ मुहूर्त है। अवधि एक घंटे उनसठ मिनट की। प्रदोष काल का शुभ मुहूर्त है। शाम को पाँच बज के पचपन मिनट से रात्रि आठ बजकर आठ मिनट तक शुभ मुहूर्त है। वृष लग्न का शुभ मुहूर्त है। शाम को छह बज के पैंतालीस मिनट से रात्रि आठ बजकर चवालीस मिनट तक वृष लग्न का शुभ मुहूर्त है। दिवाली महान शीतकाल मुहूर्त, लक्ष्मी पूजा मुहूर्त रात्रि का। रात्रि ग्यारह बज के संतावन मिनट से बारह बज के चौवन मिनट रात्रि तक शुभ मुहूर्त है। यह अवधि संतावन मिनट की है केवल। महानिशीत काल रात्रि ग्यारह बजकर संतावन मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट रात्रि तक शुभ मुहूर्त है। सिंह लग्न का रात्रि में एक बज के बारह मिनट से रात्रि दो बज के पच्चीस मिनट तक रहेगी सिंह लग्न का शुभ मुहूर्त। इस बार रविवार जो रवि रवि का सूर्य सिंह है तथा रवि का जो स्वामी सूर्य है और सिंह राशि होती है तथा सिंह राशि में भी आप शुभ पूजा मुहूर्त रात्रि के समय निषादकालीन पूजा कर सकते हो। दिवाली सुबह चौगड़िया मुहूर्त है। दोपहर एक बज के आठ मिनट से दो बज के बत्तीस मिनट दोपहर तक। सायंकाल का शुभ मुहूर्त है जो सुबह अमृत चल इत्यादि शुभ मुहूर्त होता है। शाम को पाँच बज के पचपन मिनट से रात्रि दस बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। रात्रि का मुहूर्त लाभ है जिसके करने से बहुत लाभ प्राप्त होगा। रात्रि जिसके करने से सिद्धि प्राप्ति होती है। रात्रि एक बजकर चौंतीस मिनट से रात्रि दो बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। उषा काल मुहूर्त शुभ रात्रि के समय जिसके करने से सिद्धियों की प्राप्ति होती है। रात्रि तीन बज के पैंतीस मिनट से प्रातः काल पाँच बज के चवालीस मिनट तक रहेगा। आपको बता दें कि धन वैभव की देवी महालक्ष्मी की आराधना को समर्पित दिवाली का पर्व इस साल 27 अक्टूबर यानी कि रविवार को मनाया जाएगा। 27 अक्टूबर 2019 को है। यह हर साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाई जाती है दिवाली का शुभ मुहूर्त। वहीं इस दिन विधि विधान से महालक्ष्मी, श्री गणेश, कुबेर और देवों के राजा इंद्र की पूजा अर्चना की जाती है। वहीं महालक्ष्मी प्रसन्न होकर अपने भक्तों की सभी परेशानियों को दूर करती हैं तथा विष्णु भगवान और लक्ष्मी जी का विधि विधान से भी पूजन किया जाता है। वही धन संपत्ति वैभव ऐश्वर्य से उसके जीवन को भर देती है। वही दिवाली के दिन शुभ मुहूर्त के पूजन करना अधिक शुभदायक माना जाता है। जानिए दिवाली की पूजन सामग्री। कलावा, रोली, सिंदूर, हल्दी, कलश के लिए पानी वाला एक नारियल तथा एक कलश, एक दीपक, एक सूखा नारियल, अक्षत अक्षत बोलती है चावल को लक्ष्मी और श्री गणेश के लिए लाल और पीले वस्त्र, पुष्प, पांच प्रकार के सुपारी, लौंग, पान के पत्ते, गाय का घी, कलश, आम के पत्ते, चौकी तथा एक हवन कुंड, छोटा सा या बड़ा जिस जितना हवन करना हो, हवन सामग्री, कमलगट्टा, अगरबत्ती, कुमकुम, इत्र, दीपक, रुई, आरती की थाली, कुशा और लाल चंदन इत्यादि तमाम सामग्रियों को एकत्र करना पड़ता है। किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप इक्यानवे इकतीस छत्तीस चौंसठ तिरपन पर संपर्क करके सभी प्रकार की समस्याओं का तुरंत समाधान पा सकती हो। जय बाबा विश्वनाथ।